नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप Gangwar और आज आपका स्वागत करता हूं एक पार्ट में जिसमें हम देखेंगे कि कैसे हम अपने DESKTOP पे किसी भी चीज़ जो हमारी DESKTOP पे ओपन है उसको हम ZOOM कैसे कर सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं हम स्क्रीन पे ही, या फिर कुछ भी DRAW करना हो पेंट के जैसे, वो सब हम कैसे कर सकते हैं। जो चीज़ें हम पेंट में करते हैं ना, वो सिर्फ एक जनरल DESKTOP पे हम वो कैसे कर सकते हैं। ज़रूरत क्या होती है इसकी, जैसे मैं YOUTUBE VIDEOS बनाता हूँ, ऐसे लोग यूट्यूब वीडियो बनाते हैं और छोटी सी कोई स्क्रीन होती है और उसको दिखाने के लिए, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने डिवाइस मैनेजर खोल लिया, बहुत छोटा-छोटा लिखा हुआ है इसमें और मैं चाहता हूँ मेरे व्यूअर्स आराम से उस चीज़ को देख सकें। तो ये सब कोई भी एक छोटी सी चीज़ को देख सकें तो उसको कैसे मैं ZOOM करूं या वहाँ पे कुछ लिख दूं या उसको DRAW कर दूं सर्कल या स्क्वायर वगैरह, चाहे RECORDING चल रही हो या RECORDING नहीं चल रही हो, या आपकी कोई भी नीड हो, आप प्रेजेंटेशन में बच्चों को पढ़ा रहे हैं और आप ZOOM करके दिखाना चाहते हैं कोई चीज़ बड़ी स्क्रीन पे, तो आप कहीं भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, बस आप अपने ब्राउज़र पे जाइए और ब्राउज़र पे जाके आप एक ZOOM इट एक सॉफ्टवेयर होता है उसको सर्च कीजिए, ZOOM इट, ठीक है, ये आपके सामने आ जाएगा। ZOOM इट क्लिक करें, ये आपको बिल्कुल माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे मिल रहा है, तो इसमें कोई भी डाउट करने की ज़रूरत नहीं है कि ये सेफ़ है या स्पाईवेयर वगैरह ऐसा कुछ तो नहीं है, एकदम सेफ़ है, माइक्रोसॉफ्ट का है, इसलिए आप आराम से इसको डाउनलोड करें। एक जिप डाउनलोड हो जाएगी आपके पास, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक जिप डाउनलोड हो जाएगी। ये देखिए, ये ZOOM इट, मैंने जिप डिलीट कर दी है। और आप उसको क्या करें, जो जिप फाइल आपके सामने डाउनलोड हो जाए उसको आप राइट क्लिक करके और जो हम अनजिप करते हैं ना, वैसे आप अनजिप कर लें। मैं आपको कोई जिप फाइल दिखा देता हूँ कैसे अनजिप करते हैं, बहुत इजी है। जैसे मान लीजिए ये एक जिप फाइल है, राइट क्लिक करिए और आप एक्सट्रैक्ट टू स्काईलार्क कर दीजिए, तो ये नॉर्मल फोल्डर में कन्वर्ट हो जाएगी। तो जैसे ही आपके सामने ये ZOOM इट आ जाता है, इसके अंदर एक एप्लीकेशन आ जाएगी, dot E X E file, application file, बस इसको डबल क्लिक कर दीजिए, रन हो जाएगा आपका, और ये रन होके आपकी सिस्टम ट्रे में आ जाएगा ये ZOOM इट ऐसा करके, ठीक। और उसके बाद जैसे कि मेरा रनिंग में, रनिंग स्टेज में है, अब अब मैं आपको दिखाता हूँ इसे यूज़ कैसे करते हैं। कंट्रोल फोर करना है, क्या लिखना है आपको, कंट्रोल फोर। ये सब कीवर्ड्स आपके देख लेंगे आप, अभी मैं दिखा दूंगा कहाँ लिखे हुए हैं। ये देखिए, अब आप अपने व्यूअर को कुछ भी एकदम डिटेल में दिखा सकते हैं, छोटी सी छोटी चीज़, ठीक है ना। अब आप इसके ऊपर कुछ DRAW करना चाहते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, कंट्रोल वन दबाइए, आपके सामने देखो अभी एक DRAW आ जाएगा और आप ऐसे DRAW करके आप बता सकते हैं। जब आप यहाँ DRAW कर रहे हैं इसी वक्त आपको टी दबाना होगा, अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं। यहाँ पे एक कर्सर आ जाएगा, जैसे ही आप टी दबाएंगे, आपने टी दबाया और आप यहाँ पर आराम से कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी। Hello guys, thanks for अब आपको क्या करना है, आप इसे हटाना चाहते हैं टेक्स्ट तो आप एस्केप की दबाइए, बस हट गया आपका। और कंट्रोल आप फोर, कंट्रोल फोर वापस दबाएंगे तो ZOOM खत्म हो जाएगा। कोई छोटी स्क्रीन में आपको दिखा देता हूँ, ये जैसे डिवाइस मैनेजर आया, अब मैं यहाँ पे कुछ भी छोटा करके दिखाना चाहता हूँ, बस कंट्रोल फोर ध्यान रखना है आपको, कंट्रोल फोर दबाना है और आप कहीं भी चले जाएं, आपको DRAW करना है, बस आप कंट्रोल वन दबा दीजिए, आपके सामने DRAW का एक पेंट, एक ब्रश आ जाएगा, डॉट आ जाएगा और आप बस DRAW कर सकते हैं। आप कुछ भी आप बताइए यूज़र को, समझाइए, और TYPE करना चाहते हैं तो बस आपको टी दबाना है और वापस TYPE करना चालू। ठीक, निकलना है, एस्केप करिए, एस्केप करिए और कंट्रोल फोर वापस दबाइए। बस ड्राइंग मोड में है तभी आप टी दबा सकते हैं। टी दबाएंगे, TYPE करने लग जाइए, एस्केप करिए, ड्राइंग मोड से बाहर आ जाएंगे। अब मैं आपको बस यहाँ पे ऑप्शंस दिखा देता हूँ इसके, जो मैंने बताया था कि मैं सारी कमांड्स आपको दिखा दूंगा कहाँ लिखी हुई हैं। ये देखिए, आप यहाँ जाइए, आगे हमारा ZOOM it click करिए, आप इसके ऑप्शंस पे क्लिक करिए, ठीक है, ये आपके सामने ऑप्शंस की विंडो आ जाएगी पूरी, ठीक है। इसमें आपको दिख रहा है control one, live zoom, control four जो मैंने आपको बताया था ZOOM करने के लिए, ZOOM इन करने के लिए कंट्रोल फोर में जाएंगे, DRAW करने के लिए कंट्रोल टू कर सकते हैं आप, ठीक है ना, और कंट्रोल वन से भी मैंने आपको बताया कंट्रोल वन से भी आप DRAW कर सकते हैं, ठीक है। TYPE आप करेंगे तो TYPE के लिए यहाँ पे नहीं दे रखा है, क्या दबाना है आपको, टी दबाना है। जब आप ड्राइंग मोड में हैं उस वक्त आपको टी दबाना है, तब आप TYPE कर पाएंगे, बस, ठीक है। ये सारी कमांड्स हैं इसकी जो आप कभी भी सिस्टम ट्रे में रखना है। अगर आप चाहते हैं इसको ऑटोमेटिकली रन करना हमेशा जब भी आपका विंडो स्टार्ट हो तो आप इसको क्लिक कर दीजिए, नहीं तो फिर आपको जब भी इसकी ज़रूरत होगी तो आपको इसको उसी ई एक्स ई फाइल से जो आपके फोल्डर में पड़ी हुई थी, जो आपने अनजिप की थी, वहाँ से आपको हमेशा रन करवाना पड़ेगा। ये आपकी सारी कमांड्स हो गई। आप कभी भी भूल जाएं तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कैसे हम ZOOM करेंगे, कैसे DRAW करेंगे और कैसे TYPE करेंगे WHILE ON RECORDING OR NOT। तो ये था पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट उनके लिए जो यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं या फिर कहीं भी प्रेजेंटेशन वगैरह देते हैं और उनको ZOOM करना और TYPE करना स्क्रीन पे पता होना चाहिए। नहीं तो DESKTOP पे आप कैसे TYPE कर सकते हैं, DESKTOP पे आप TYPE कर नहीं सकते। ये DESKTOP है, आप कुछ भी यहाँ लिखना चाहते हैं आप कैसे लिखेंगे। अब क्या करना है आपको, बस कंट्रोल फोर दबाना है, कंट्रोल वन दबाना है और आप यहाँ पे आराम से और TYPE करना है तो टी दबाइए और TYPE कर दीजिए आप बिल्कुल आपके DESKTOP पे, ठीक है ना। एस्केप करिए, वापस कंट्रोल फोर दबा दीजिए, बहुत इजी है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले धन्यवाद उन लोगों के लिए जिन्होंने हमारा सब्सक्राइब करा है चैनल, और जिन्होंने नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, टैग करिए। Thank you for watching guys, see you, bye bye.